जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों 17 जून को ekadshi तिथि है, जो कि योगिनी एकादशी के नाम से जानी जाती है। आषाढ़ मास के कृष्ण पक्ष की जो ekadshi तिथि है उसे योगिनी एकादशी कहा जाता है। इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु की पूजा अर्चना की जाती है और ऐसा माना जाता है कि इस व्रत के करने से पुण्य प्रताप की प्राप्ति होती है और सभी पाप कर्मों से मुक्ति मिलती है। साथ ही आपके भौतिक जीवन में, आपके निजी जीवन में आपके मनोरथ सिद्ध होते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे इस ekadshi के व्रत की पूजा विधि, इसका मुहूर्त, इसका महत्व और इसकी कथा, साथ ही राशि अनुसार उपाय के बारे में। क्योंकि जब भी ऐसा कोई दिन होता है तो देखिए वो सिद्ध दिन माना जाता है और ekadshi तिथि तो बहुत ही अच्छी तिथि मानी जाती है। इस तिथि का व्रत अगर व्यक्ति करना शुरू कर दे तो उसके जीवन में किसी चीज़ की कमी नहीं रहती, वो अपने जीवन में सदा सुखी रहता है, हर सुख ऐश्वर्य भोग कर अपने पाप कर्मों को त्याग कर मुक्ति पाता है। ऐसी ekadshi तिथि होती है। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, पास में जो घंटी का बटन है उसको दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। इस योगिनी एकादशी का लाभ क्या होता है? तो देखिए, योगिनी एकादशी का व्रत करने से सभी पाप मिटते हैं, आपके जीवन में समृद्धि आती है, आनंद की प्राप्ति होती है, स्वर्गलोक की प्राप्ति होती है, तीनों लोकों में आप प्रसिद्ध होते हैं। व्रत रखने का उतना ही महत्व होता है जितना कि अट्ठासी हजार ब्राह्मणों को भोजन कराने का होता है। इस ekadshi का शुभ मुहूर्त क्या है? तो देखिए, इस ekadshi, ये जो ekadshi है बुधवार के दिन 17 जून को है और ये प्रारंभ होगी 16 जून की शाम को और ये समाप्त होगी 17 जून के सुबह को और इसका पारण होगा 18 जून को। इसकी पूजा विधि क्या होती है? तो देखिए, जब भी आप ekadshi तिथि में व्रत रखते हैं या व्रत रखना शुरू कर रहे हैं या आप ekadshi की पूजा अर्चना करना चाहते हैं, व्रत नहीं रखना चाहते हैं, तो आप किस तरह से इसकी पूजा अर्चना करते हैं? पहले तो आपको इस व्रत की शुरुआत जब होती है तो इसकी 10वीं तिथि से होती है। तो इस व्रत को करने वाले व्यक्ति को लहसुन, प्याज या तामसी भोजन का परित्याग कर देना चाहिए, भूमि पर सोना चाहिए और ब्रह्म मुहूर्त जो होता है ekadshi के दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठा जाता है। सबसे पहले अपने आराध्य देव को स्मरण करके प्रणाम किया जाता है। उसके बाद अपनी सभी नित्य कर्मों से निवृत्त होकर अपने स्नान के पानी में गंगा जल डालकर स्नान करें। उसके पश्चात आप व्रत करने का संकल्प लेते हैं और भगवान सूर्य को जल देकर आप इसकी शुरुआत करते हैं। उसके बाद आप भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करने के लिए भगवान विष्णु की जो मूर्ति है, जो आपके घर में फोटो है, तस्वीर लगी है, उसका आप फल, फूल, दूध, दही, पंचामृत से, कुमकुम से, धूप दीप से उनका आप पूजा अर्चना करते हैं। साथ ही उनको तुलसी के पत्ते ज़रूर अर्पित करते हैं, नारियल भी अर्पित करते हैं। तुलसी के पत्ता अर्पित किए बिना ये जो पूजा होती है ये पूरी नहीं मानी जाती है। और ekadshi की कथा देखिए, सबसे महत्वपूर्ण, मैं हमेशा अपनी वीडियो में बताती हूँ, ekadshi की कथा ज़रूर सुननी चाहिए आपको। आप व्रत रखते हैं चाहे आप व्रत नहीं रखते हैं, कथा ज़रूर सुनें। तो चलिए अब हम कथा का श्रवण करते हैं, उसके बाद हम राशि अनुसार आपके लिए उपाय बताएंगे जो इस दिन आप कर सकते हैं। तो देखिए, कथा के अनुसार स्वर्गधाम की अलकापुरी नामक नगरी में कुबेर नाम का एक राजा रहता था। वो बहुत बड़ा शिव भक्त था और प्रतिदिन शिव की पूजा किया करता था। हेम नाम का एक माली पूजा करने के लिए उसके यहाँ फूल लाया करता था। हेम की विशालाक्षी नाम की एक सुंदर स्त्री थी। वह एक दिन मानसरोवर से पुष्प तो ले आया, लेकिन कामासक्त होने के कारण वह अपनी स्त्री से हास्य विनोद तथा रमण करने लगा। इधर राजा उसकी दोपहर तक राह देखता रहा फूल लाने की। अंत में राजा कुबेर ने सेवकों को आज्ञा दी कि तुम लोग जाकर माली के न आने का कारण पता करो, क्योंकि वह अभी तक पुष्प लेकर नहीं आया है। तब सेवकों ने कहा कि महाराज, वो तो पापी अतिकामी है, अपनी स्त्री के साथ हास्य विनोद और रमण कर रहा होगा। यह सुनकर कुबेर ने क्रोधित होकर उसे बुलाया। तब हेम माली राजा के भय से कांपता हुआ वहां उपस्थित हुआ। राजा कुबेर ने क्रोध में आकर कहा, अरे पापी, नीच, कामी, तूने मेरे पूजनीय ईश्वरों के ईश्वर श्री शिवजी महाराज का अनादर किया है, इसीलिए मैं तुझे शाप देता हूँ कि तू स्त्री के वियोग में सहे, सहता रहेगा और मृत्यु लोक में जाकर कोढ़ी बन जाएगा। कुबेर के शाप से हेम माली का स्वर्ग से पतन हो गया और उसी क्षण पृथ्वी पर आ गया। भूतल पर आते ही उसके शरीर में कोढ़ हो गया। उसकी स्त्री भी उसी समय अंतर्ध्यान हो गई। मृत्युलोक में आकर माली ने कई तरह के दुख भोगे। भयानक जंगल में जाकर बिना अन्न और जल के भटकता रहा। घूमते घूमते एक दिन वह मार्कंडेय ऋषि के आश्रम में पहुंच गया, जो ब्रह्मा से भी अधिक वृद्ध थे और जिनका आश्रम ब्रह्मा की समान के समान ही लगता था। हेममाली वहां जाकर उनके पैरों में पड़ गया। उसे देखकर मार्कंडेय ऋषि बोले, तुमने ऐसा कौन सा पाप किया है जिसके प्रभाव से तुम्हारी ये हालत हो गई है? तब हेममाली ने सारी बातें उनसे कह डाली। ये सुनकर ऋषि बोले, निश्चिंत ही तूने मेरे सम्मुख सत्य वचन कहे हैं, इसीलिए तेरे उद्धार के लिए मैं एक व्रत तुझे बताता हूँ। अगर तू आषाढ़ मास के कृष्ण पक्ष की योगिनी नामक ekadshi का विधि पूर्वक व्रत करेगा तो तेरे ये सभी पाप नष्ट हो जाएंगे।
यह सुनकर हेममाली ने अत्यंत प्रसन्न होकर मुनि को साष्टांग प्रणाम किया और मुनि ने उससे स्नेह के साथ उठाया। हेममाली ने मुनि के कथानुसार विधि पूर्वक योगिनी एकादशी का व्रत करना शुरू किया और इस व्रत के प्रभाव से वह अपने पुराने स्वरूप में आया और अपनी स्त्री के साथ सुखपूर्वक रह के भगवान विष्णु के ekadshi व्रत का पालन करने लगा। तो दोस्तों, जैसे उस पर कृपा हुई, ऐसे ही सभी जातकों पर, सभी भक्तों पर भगवान विष्णु की ये कृपा हो। इस कथा का जो सार है, इस कथा का जो प्रभाव है, वो सभी लोगों को मिले। तो अब हम जानते हैं कि राशि के अनुसार आप इस दिन क्या उपाय कर सकते हैं। तो बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि के लोगों को इस ekadshi के दिन गेहूं और गुड़ का दान करना चाहिए। इस समय आप इन चीज़ों का दान कर सकते हैं या फिर आप ताम्र पत्र जो पात्र जो होता है उसका उचित दान भी कर सकते हैं। लेकिन गेहूं और गुड़ का दान करेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। इस व्रत का, इस दिन का आपके ऊपर प्रभाव जरूर होगा। वृषभ राशि की बात करते हैं। वृषभ राशि के लोगों को, गरीब लोगों को या फिर कोई अंधा व्यक्ति है उसको अन्न और वस्त्र का दान आप करें या फिर आप चावल, चीनी और बर्तनों का दान भी कर सकते हैं, जो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। इसके अलावा आप मिथुन राशि की बात करते हैं। मिथुन राशि के लोगों को इस दिन गरीबों को वस्त्र का दान करना चाहिए और या फिर आपको कहीं गाय अगर मिलती है तो गाय को आप हरे हरा जो चारा होता है वो आप खिलाएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। आपको धन संबंधी सभी परेशानियों से मुक्ति मिल जाएगी। कर्क राशि। कर्क राशि के लोगों को इस दिन धार्मिक पुस्तक जो होती है उसका दान करें। आप चाहे तो हनुमान चालीसा का दान कर सकते हैं जो पुस्तक होती है, या फिर आप जो सुंदरकांड की पुस्तक होती है उसका दान कर सकते हैं, तो ये बहुत अच्छा रहेगा। इसके अलावा आपके लिए ये समय अगर आप किसी तांबे के पात्र में लड्डू भरकर हनुमान जी के मंदिर में दान करते हैं तो बहुत ही बहुत ही उत्तम ये आपके लिए रहेगा। किसी भी बड़ी से बड़ी मुसीबत से आप छुटकारा पा सकते हैं। सिंह राशि। सिंह राशि के लोगों को इस दिन गरीबों को खाना खिलाना चाहिए या फिर अन्नदान कर सकते हैं, गेहूं या लड्डू का दान कर सकते हैं, तो ये आपके लिए बहुत अच्छा उपाय रहेगा। कन्या राशि। कन्या राशि के लोगों के लिए गरीबों में वस्त्र का दान करना या फिर स्टील के बर्तन दान करने से यह आपके लिए बहुत उत्तम समय रहने वाला है। तुला राशि। तुला राशि के लोगों को इस दिन सिक्कों का दान करना चाहिए। जो सिक्के होते हैं उन सिक्कों का आप दान कर सकते हैं, या फिर आपके पास अगर चांदी का सिक्का है तो एक चांदी का सिक्का आप किसी को दान में कर दे दें तो बहुत ही उत्तम ये रहेगा। अगर आप ये भी नहीं करना चाहते हैं, चांदी का सिक्का भी आपको नहीं देना है, तो फिर आप इस दिन कोई मिठाई आप या फिर जल आप गरीबों में बांट सकते हैं या किसी ज़रूरतमंद को चावल का दान कर सकते हैं। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के लोगों को अन्न का दान करना बहुत शुभ माना जाता है या फिर आप रक्तदान भी कर सकते हैं, ये भी बहुत ही उत्तम यहाँ आपके लिए समय रहेगा।
अब बात करते हैं धनु राशि की। तो धनु राशि के लोगों को इस समय अगर आपके आसपास कोई गरीब है या फिर आपके आसपास कोई बीमार व्यक्ति है तो उसको फलों का दान करें। फल का दान आप कर सकते हैं। केले का दान करना बहुत उत्तम रहेगा, केले का दान करेंगे तो, या फिर धार्मिक पुस्तक का दान भी कर सकते हैं, इससे आपकी मनोकामनाएं पूरी होंगी। मकर राशि, मकर राशि के लोगों को इस दिन तिल का दान करना चाहिए या फिर चावल और चीनी जरूरतमंद लोगों में बांटें तो ये आपके लिए बहुत ही शुभ, बहुत ही शुभ आपके लिए रहेगा। कुंभ राशि, कुंभ राशि के लोगों को इस दिन तिल और तेल का दान करना चाहिए या फिर गरीबों में भोजन बांटें या सुंदरकांड का पाठ करें या शनि मंदिर में जाकर तेल का दान करें। इनमें से कुछ एक काम एक आप कर सकते हैं जो आपके लिए अच्छा रहेगा। अंतिम राशि मीन राशि। तो मीन राशि के लोगों को इस दिन गरीब लोगों को गेहूं, अगर गेहूं नहीं तो आप आटा दान कर सकते हैं। आटा और गुड़ दोनों को एक साथ मिलाकर आपको दान करना है। और अगर आप रक्तदान करते हैं तो रक्तदान से बेहतर तो कुछ दान ही नहीं, इसलिए इन चीज़ों का दान आपके लिए बहुत ही बलशाली रहेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।